हाँ तो भाई राम राम जी भी क्या हालचाल सबके। तो भाई आज का इस वाले वीडियो में भाई काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। आज के इस वाले वीडियो में अपन बात करने वाले हैं एक ऐसी गाड़ी के बारे में। भाई कंपनी ने लॉन्च करने के लिए पांच साल ले लिए इस गाड़ी को। हाँ भाई ये गाड़ी है honda elevate. तो भाई आज के इस वाले वीडियो में सारे डाउट क्लियर कर दूंगा इस गाड़ी को लेके, क्या क्या अपडेट होने वाला है, कब ये गाड़ी लॉन्च हो जाएगी और क्या इसकी प्राइस रहने वाला है, क्या इसके इंजन स्पेक्स होने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। चलते भाई इस गाड़ी की तरफ। तो भाई सबसे पहले आपने सुन लिया होगा इस गाड़ी का नाम honda elevate होने वाला है और डब्ल्यू आर वी वगैरह ऐसा नाम इस गाड़ी का नहीं देखने को मिलने वाला है। और अपन बात करें इस गाड़ी के लुक्स के बारे में, तो लुक्स में काफी अच्छा और मेजर चेंज आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। मस्त आपको जो है स्लीक हेडलाइट्स देखने को मिलने वाली है, जैसे कि भाई अभी हाल फिलहाल काफी गाड़ियों में नहीं आती है। हाल फिलहाल भाई सबने जो अपना हेडलाइट का पोजीशन है नीचे कर दिया है, पर नहीं भाई इसमें आपको जो है पोजीशन ऊपर ही आने वाला है। आपको जो है बड़ी सी ग्रिल देखने को मिलने वाली होंडा के लोगों के साथ। इंजन ऑप्शन के आपको अभी मैं बता देता हूँ, इस गाड़ी में आपको जो है एक ही इंजन ऑप्शन या दो पावर टेरेन आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। वन पॉइंट फाइव लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड आपको इंजन देखने को मिलने वाला है, जो कि जनरेट करेगा वन ट्वेंटी बी एच पी। और अपन बात करें इस गाड़ी के बारे में, आपको जो है इसमें हाइब्रिड भी देखने को मिलने वाला है। तो तो दोस्तों अपन इस गाड़ी के साइड में साइड में भी काफी अच्छे अच्छे चेंजेस आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाले हैं। साइड से आप देखें तो भाई आपको गाड़ी काफी छोटी लग रही होगी, पर नहीं भाई आपको जो है इसका क्रेटा जितना साइज आपको देखने को मिलने वाला है। Four point two, four point three तक आपको इस गाड़ी का साइज देखने को मिलने वाला है। हाँ भाई चार मीटर से तो बड़ी होने ही वाली है। साइड लुक्स की बात करें, आपको जो है ओ आर वी एम पे एक कैमरा देखने को मिल रहा होगा। भाई थ्री सिक्सटी डिग्री आपको इस गाड़ी में कैमरा देखने को मिलने वाला है। साइड में आप देखें आपको जो है सत्रह इंच का अलॉय देखने को मिलने वाला है। एक चीज आप नोटिस कर रहे हो तो आपको जो है इस गाड़ी के ग्लास काफी छोटे देखने को मिलने वाले हैं और इसकी वजह से भाई इस गाड़ी के लुक काफी शार्प रहने वाले हैं। रियर की बात कर ले दोस्तों, आपको जो है रियर में काफी अच्छे अच्छे चेंजेस देखने को मिलने वाला है। जैसे अपन बात कर ले आपको जो इसमें three D element tail lights देखने को मिलने वाली है। हाँ भाई three D element tail lights काफी अच्छी लगेगी इस गाड़ी पे, काफी इंस्पायर्ड है भाई होंडा की डिजाइन से गाड़ी। तो होंडा की गाड़ियाँ भाई लुक्स थोड़े काफी अच्छे ही रहते हैं, इसके भी लुक्स काफी अच्छे होने वाले हैं। जैसा मैंने आपको बताया आपको जो है स्पोर्ट बाइक टाइप की लुक देखने को मिलने वाली है। हाल फिलहाल जो भाई लग्जरी ब्रांड फॉलो करते हैं जैसे ऑडी, मर्सिडीज, तो उस टाइप की आपको जो है इसमें डिजाइन लैंग्वेज भी देखने को मिलने वाली है। और जैसे अपन बात कर ले इस गाड़ी के रियर में, तो भाई रियर में ज़्यादा कोई मेजर चेंजेस आपको इस गाड़ी में और देखने को नहीं मिलने वाला है। वाइपर, डिफॉगर वगैरह ये सब तो आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने ही वाला है। और अपन अब बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ, तो आपको जो है काफ़ी अच्छे अच्छे एक फीचर्स देखने को मिलने वाला है। जैसे आपको जो है छोटा वाला सनरूफ देखने को मिलने वाला है। भाई एक डिसअपॉइंटिंग चीज़ है, हाल फिलहाल इंडिया इंडियंस को पैनोरामिक सनरूफ काफ़ी पसंद है, पर आपको जो इसमें छोटा वाला सनरूफ ही देखने को मिलने वाला है। भाई कंपनी ने ऑफिशियली कंफर्म किया है आपको जो है नौ से दस इंच की आपको जो है डिस्प्ले देखने को मिलने वाली है और आपको जो है डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलने वाला है। और आपको जो एक फालतू फीचर एयर प्योरीफायर, फालतू तो नहीं है पर हाँ आपको जो है एयर प्योरीफायर भी देखने को मिलने वाला है। एम्बियंट लाइट आपको देखने को मिलने वाली है, वेंटिलेटेड सीट्स आने वाली है और हाँ भाई इसमें आपको एडास भी देखने को मिलने वाला है। ये हो गई भाई इसके फीचर्स के मामले में बढ़ोतरी। और जैसे मैंने आपको इंजन ऑप्शंस समझा ही दिए। प्राइस की बात कर ले तो आपको जो है इस गाड़ी का दस से सत्रह लाख का प्राइस देखने को मिलने वाला है। और हाइब्रिड टेरेन की बात कर ले तो आपको जो है उन्नीस लाख तक आपको इस गाड़ी का प्राइस देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों आज की इस वाली वीडियो में इतने ही था। चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, तो टिल then good bye.